फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर Blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग ली है 80 सेंटीमीटर और मैन फैब्रिक नेट कढ़ाई फैब्रिक लिया है, इसे हमने 1 मीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो स्क्रीन पर जो मेजरमेंट दिख रहा है वही लेते हुए हमें इसकी मार्किंग करनी है। Blouse की टोटल लेंथ है 14 इंच और 1 इंच इसमें हम प्लस करेंगे तो 15 इंच लेना है। शोल्डर लेना है 7 इंच, शोल्डर का हाफ लेना है और आर्मोल लेना है हमें यहाँ पे 6.5 इंच। स्ट्रेट में हमें मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पे चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच। फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। यहाँ से हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए। तो देखिए 1 इंच एक्स्ट्रा ले लिया। 1 इंच से आर्महोल की साइड गोलाई देनी है और इसे कट करना है। तो देखिए कट हमने यहाँ पर से कर लिया है। प्रिंसेस कट कट करेंगे, 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है और इसका जो टक्स पॉइंट है वो आएगा 10 इंच पर, तो 10 इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। तो शेप दे दिया है। यहाँ पर देखिए हाफ इंच लेना है और वन साइड से इसे 1 इंच लेना है। लेंथ में से हम 2 इंच लेंगे और यहाँ पर हमें शेप देना है। तो इसमें हमने वन, एक साइड से हाफ इंच लिया है और एक साइड से 1 इंच लिया है। कटिंग कर लेना है इसकी। अब देखिए जो बैक पार्ट है उसे हम यहाँ पर इसमें निकालेंगे। तो ऊपर की साइड पर जो अपर पार्ट है इसका, उसमें हम यहाँ पर सिर्फ नेक जो मैन फैब्रिक है उसे ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमें मार्किंग कर लेनी है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेना है, उसमें 2 इंच प्लस करना है और यहाँ पर हमने मार्किंग की है 4.5 इंच पर। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। नीचे के साइड में लाइनिंग सिर्फ इतनी ही यूज़ करूँगी, बाकी जो ऊपर लाइनिंग यूज़ करेंगे वो सिर्फ नेट फैब्रिक ही करेंगे। कट कर लेना है इसे। और देखिए इन पार्ट को हमें जो फ्रंट पार्ट है उसे हम मैन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो मैन फैब्रिक पर हमने इसे कट कर लिया और देखिए ये जो बैक पार्ट था उसे भी हमने यहाँ पर कट कर लिया। आर्म होल 7 जो हमने यहाँ पर लिए थे वो ही लिए हैं, फ्रंट पार्ट में लिए थे वो ही लिए हैं। सिर्फ जो हम मार्जिन लेते हैं वो हमने यहाँ पर 2 इंच लिया है। हाफ इंच से हमें शोल्डर को डाउन कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए हाफ इंच स्टिचिंग के लिए रखेंगे स्लीव्स कट करने के लिए और बाकी आर्महोल को मेज़र कर लेना है। तो जो आर्महोल है वो 9 इंच आ रहा है हमारा।
और इसके भी हमें जो इसके शोल्डर है वो हमें यहाँ पर हाफ इंच कट कर लेना है, डाउन कर लेना है। और अब हम यहाँ पे स्लीव्स को कट करेंगे। तो देखिए इस तरीके से फोर फोल्ड फैब्रिक किया मैंने और इसमें हम स्लीव्स को कट करेंगे। तो स्लीव्स की जो लेंथ है वो मैं थ्री इंच रखूँगी और वन पॉइंट फाइव इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा लिया है। तो टोटल मैंने यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव इंच लिया है और आर्म होल लेना है हमें नाइन इंच पर। टू पॉइंट फाइव इंच पर स्लीव्स को डाउन करना है और स्लीव्स का शेप देना है। स्लीव्स राउंड है हमारा ट्वेल्व, उसका हाफ इंच हाफ लेना है, सिक्स इंच लेंगे और टू इंच लेना है मार्जिन के लिए। लाइन को ड्रॉ करते हुए हमें इसे कट करना है। यहाँ से भी हमें कट कर लेना है। और देखिए अब यहाँ पर इसको इस तरीके से रखते हुए फ्रंट के लिए हमें शेप देना है इसमें। तो देखिए फ्रंट के लिए शेप दे दिया, कटिंग हो गई है। फ्रंट पार्ट की हम स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए ये जो मैन फैब्रिक है उसे रॉन्ग साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए इसे चारों साइड से स्टिच करना है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और इसका जो दूसरा पार्ट है वो भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं और अब देखिए यहाँ पर हम नेक को कट करेंगे। नेक विड्थ लेनी है हमें यहाँ पर फोर इंच, नेक की लेंथ यहाँ पर हम लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच और यहाँ पर हमें शेप दे देना है इस तरीके से, इसे कट करना है। और अब देखिए पेपर पेस्टिंग लेना है हमें। पेपर पेस्टिंग पर नेक को एज इट इज़ रखना है और इसकी मार्किंग कर लेनी है एज इट इज़. कट करेंगे इसे, साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करना है। तो देखिए इसे हमने लाइनिंग फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है और इसे साइड से इसे फोल्ड करना है। तो हाफ इंच जो एक्स्ट्रा लिया हमने उसे इस तरीके से फोल्ड करने के लिए लिया है। फोल्ड कर लिया हमने यहाँ पर। और अब देखिए लाइनिंग फैब्रिक को इसके ऊपर रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से हमें रखना है इसे और नेक को स्टिच करना है। पूरी ही नेक पर हमें कट लगा लेना है और नेक को पलट लेना है। यहाँ से हम एक स्टिच करेंगे इसके ऊपर से। तो देखिए स्टिच कर लिया है, इसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे साइड से।
तो देखिए नेक को हमने यहाँ पर रेडी कर लिया है और जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर इस तरीके से रखना है और इसे चारों साइड से स्टिच कर लेना है। पिनअप कर लेना है हमें इसे। तो देखिए साइड से हमने इसे स्टिच कर लिया है और जो प्रिंसेस कट के पार्ट है वो हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। दूसरा पार्ट भी स्टिच करना है इसी तरीके से। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए हैं, नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए पट्टी लगाकर हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पर हम नेक कट करेंगे तो इसमें हमें कॉलर लगानी है, डिज़ाइनर कॉलर लगाएंगे। तो नेक की जो विड्थ है 2.5 इंच ली है और लेंथ में हमने यहाँ पे 2.5 इंच लेते हुए राउंड शेप ड्रॉ किया है और इसे कट करना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है और हाफ इंच हमें आर्महोल के साइड गोलाई देनी है। कट कर लेना है इसे और दूसरा आर्महोल भी इसी तरीके से कट करेंगे। ओपन साइड को स्टिच कर लेना है। तो फ्रंट पार्ट हमारा इस तरीके से रेडी हो गया है। और अब देखिए बैक पार्ट जो है उसे स्टिच करेंगे। तो ऊपर के साइड हमें यहाँ पर ये पट्टी लगा लेनी है। पट्टी की विड्थ मैंने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। तो देखिए जो हम स्टिच कर रहे हैं, पट्टी लगा रहे हैं, वो हमें नेक के ऊपर के साइड लगानी है और इस तरीके से फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। अब देखिए जो ये हमारा मैन फैब्रिक है उसे हम इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर से स्टिच कर लेना है। देखिए इसको फोल्ड करेंगे और एक बार हम, हम यहाँ पर इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर शोल्डर 7 इंच लेना है और आर्महोल हमने 6.5 इंच लिए थे, हाफ इंच शोल्डर को डाउन किया तो ये 6 इंच है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और 2 इंच इसमें प्लस करना है मार्जिन का। वेस्ट ले लेना है 7, 2 इंच मार्जिन के लिए, 1 इंच टक्स के लिए और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है और अब यहाँ पर हम नेक को कट करेंगे। तो नेक विड्थ हमें 2.5 इंच लेनी है और यहाँ से हमें 1 इंच लेना है। कॉलर लगाएंगे हम इसमें और देखिए यहाँ पर जो कॉलर नेक जो नेक लगा बनाएंगे उसकी लेंथ हमने यहाँ पे ले ले लेंगे 10 इंच। इसका सेंटर लेते हुए विड्थ में हमें 2 इंच लिया है और इस तरीके से शेप दिया है। कट कर लेना है इसे।
सेंटर से भी इसे कट कर लेना है आई हुक की पट्टी लगाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर हम इसे स्टिच करेंगे। और अब यहाँ पे हमें हुक की पट्टी लगानी तो इसे डबल करते हुए लगाएंगे और इस तरीके से रखते हुए स्टिच करेंगे। देखिए एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो यहाँ पर हमने हुक की पट्टी लगा ली है। और अब हम यहाँ पे आई की पट्टी लगाएंगे। तो नीचे की साइड रखते हुए लगाना है और इसे हमने विड्थ में 2.5 इंच लिया है। और देखिए इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। यहाँ पे हमें बैक टक्स लगा लेना है। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हमने यहाँ पर 3.5 इंच रखी है। और नीचे की साइड इसमें पट्टी भी लगाएंगे। तो जैसे हमने फ्रंट में लगाई थी सेम वैसे ही पट्टी लगानी है। तो देखिए दोनों साइड की पट्टी लगाकर कंप्लीट कर लिया है। और अब इसमें हमने ये क्रॉस में पट्टी कट की है लाइनिंग फैब्रिक की, इसे फोल्ड करते हुए हमें नेक पर इसे स्टिच करना है। कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है उसे अंदर के साइड फोल्ड करना है और स्टिच करना है। एक स्टिच इस तरह से अंदर करते हुए फैब्रिक को और स्टिच करेंगे। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे इसी तरीके से। जो उसका नेक है वो हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। अब देखिए यहाँ पर हमने कॉलर के लिए ये पट्टी ली है। विड्थ में इसे 5 इंच लिया है और लेंथ में मैंने इसे 50 इंच लिया है, 50 इंच लिया है। यहाँ से हमें इस तरीके से दोनों साइड से इसे स्टिच कर लेना है। और जो हमारी कॉलर हम लगाएंगे उसको हमें मेज़र कर लेना है कि वो कितनी है, उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर प्लेट्स को डालना है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे छोटी-छोटी प्लेट्स डाल लेनी है। और देखिए हमने इसे ऊपर से नहीं लगाया है, थोड़ा सा नीचे से हम इसमें प्लेट्स डाल रहे हैं और स्टिच कर रहे हैं।
तो पूरे ही फैब्रिक पे इसी तरीके से प्लेट्स को डालेंगे। तो देखिए प्लेट्स को डाल लिया हमने यहाँ पर। उसके ऊपर हमें यहाँ पर ये लेस लगा लेनी है फोल्ड करते हुए। तो जो जहाँ पर हमने स्टिच की थी वहीं पर हमें ये लेस को लगाना है ताकि जो स्टिचिंग की है वो यहाँ पर दिखे ना। यहाँ से भी हमने इसे फोल्ड करते हुए लगा लिया है। साइड से एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पर हम इसके शोल्डर को ज्वाइन करेंगे। शोल्डर को हमने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है, क्रॉस में पट्टी ली है और इसे अब हम नेक पर लगाएंगे डबल करते हुए। तो देखिए इसे हमने एक्स्ट्रा ले लिया है और पूरे ही जो नेक है उस पर कट लगा लेना है और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने नेक को भी स्टिच कर लिया है और अभी ये जो कॉलर है वो हम यहाँ पर लगाएंगे। तो जहाँ पर हमने लेस लगाई है वहाँ पर हमें इसे स्टिच करना है, ऊपर की साइड हम इसे स्टिच नहीं करेंगे। तो देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया है और इसका लुक इस तरीके से आ रहा है। ये देखिए स्लीव से, स्लीव्स को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है यहाँ से और स्टिच करना है। साइड से एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया। अब देखिए स्लीव्स को हमें यहाँ पर सेंटर पर लगा रखते हुए स्टिच करना है। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा पार्ट कट किया था उसे हमें फ्रंट में स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे।
इसी तरीके से दोनों ही स्लीव्स को स्टिच कर लेना है और सेंटर पे हमें पिनअप करते हुए साइड से इसे स्टिच करेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है। दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे और देखिए ब्लाउज को उल्टा करते हुए साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए इसे स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे और अब यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे। तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है 8.5 इंच पर और यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच। दोनों मार्किंग को मिला लेना है। स्लीव्स राउंड है हमारा 12 इंच, तो उसका हाफ लेंगे हम 6 इंच। 6 इंच पर मार्किंग करते हुए तीनों मार्किंग को मिलाना है और इसे यहाँ पर फिटिंग लगानी है। फ्रेंड्स, डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.